हेलो दोस्तों, क्या आपके भी बाल बहुत ही ज़्यादा रूखे हो गए हैं, बेजान हैं, आपके बालों में बिल्कुल भी शाइन नहीं है, बहुत ज़्यादा आपको हेयर फॉल हो रहा है और साथ ही साथ आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ में एक ऐसा हेयर पैक शेयर करने वाली हूँ जो कि आपके बालों को एकदम स्ट्रेट कर देगा। यदि आपके बाल कर्ली हैं, वो भी ये एक हीटलेस स्ट्रेटनिंग भी आप इसको कह सकते हैं। तो ये हेयर पैक अगर आप अप्लाई करते हो तो आप अपने बालों में हीटलेस स्ट्रेटनिंग कर सकते हैं, अपने बालों में शाइन ला सकते हैं, अपने बालों की ड्राइनेस को दूर कर सकते हैं, साथ ही साथ में आपके बालों को ये मजबूती भी देगा। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। यदि आपको पसंद आए देन प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मुझे नहीं मेरे चैनल को। And also TikTok, Instagram, Facebook and Helo app पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। चारों की आईडी का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और नाम मेंशन है मेरी स्क्रीन पे। अभी आप देख रहे हैं मेरे बाल कितने ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं। आपने बिफोर देखा मेरे बाल कैसे थे और अब आप मैं आपको अब आफ्टर दिखा रही हूँ हेयर वॉश के बाद। सो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है और इस Hairmask को हर एज ग्रुप की लड़की लड़के दोनों यूज़ कर सकते हैं। ये Hairmask बेसिकली आपके बालों को शाइन और स्ट्रेट करने के लिए, ठीक है। चलिए Hairmask बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने लेना है एक बनाना, उसको कट कर लेना है और फिर उसके बाद में आपको इसको मिक्सी में डालना है क्योंकि हम इसका एक अच्छा सा कंसिस्टेंसी वाला पेस्ट बनाने वाले हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कर्ड। ये मेरा घर का ही बना हुआ है, तो पहले कर्ड का आप पानी ऐड कर लीजिए थोड़ा सा क्योंकि आपको उसको थोड़ा पतला करना है। और फिर मैं यहाँ पे एक चम्मच भर के ऐड कर रही हूँ दही। दही आपके बालों को स्ट्रेट करने में हेल्प करता है। दूसरा, आपके बालों में यदि डेंड्रफ है उसको भी ये भगाता है। तीसरा, ये आपके बालों को you know nourishment भी प्रोवाइड कराता है, ठीक है। मतलब आपको आपके बालों को ये एक तरह से प्रोटीन भी देता है। उसके बाद में मैंने एक चम्मच शहद ऐड किया है, फिर मैंने एक चम्मच कोकोनट ऑयल ऐड किया है। अब इसके आपको कंसिस्टेंसी देख ली। अब इसका आपको क्या करना है, जस्ट मिक्सी में इसको घिर घिर करना है। सो बस ये कंसिस्टेंसी आपको कुछ इस तरह की तरह Hairmask में बहुत पतला नहीं होना चाहिए, बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, अच्छे से अप्लाई हो जाए, बस इतनी कंसिस्टेंसी आपको रखनी है। अगर आपका गाढ़ा हो जाता है ना पेस्ट तो आप उसमें दो चम्मच बेसन मिला सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप मेरे बाल अभी देख सकते हो, कोई भी शाइन नहीं है, कितने ड्राई हैं, कितने फ्रीजी हैं। फ्रीजीनेस को भी ये दूर करेगा। मतलब ये एक Hairmask है ना, आपके बालों को बहुत ही अच्छा कर देगा, इस बात की मैं गारंटी देती हूँ, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अपने बालों को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है और फिर छोटे छोटे सेक्शन लेने हैं। बड़े बड़े सेक्शन लोगे ना तो आपके बाल स्ट्रेट नहीं होंगे, ठीक है। आपने अभी देखा था मेरे बाल कितने ज़्यादा अजीब से लग रहे थे, अभी आप देखना लास्ट में मेरे बाल एकदम स्ट्रेट हैं, जबकि मैंने कोई भी स्ट्रेटनिंग नहीं की है, ठीक है।
आ, तो अगर आप एक अच्छा सा हीटलेस स्ट्रेटनर का भी वीडियो चाहते हैं ना, स्ट्रेटनिंग कैसे करें बिना किसी प्रोडक्ट के घर पे ही, तो मैं आपको बताऊंगी। उसके भी बहुत से रेमेडीज़ हैं, तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी, आप मुझे कमेंट कर देना। वैसे आप लोगों को मेरे अब व्लॉग पसंद आ रहे हैं तो मैं सोचती हूँ कि अब व्लॉग ही शेयर करूँ, स्किन और haircare को छोड़ दूँ, लेकिन आप मुझे बताना आप क्या चाहते हो, ठीक है। आप लोग जो चाहोगे मैं वही करूँगी। अब यहाँ पे आपको अपने बालों में इस तरह से इस Hairmask को अप्लाई करना है। अप्लाई करने का तरीका बिल्कुल ही इजी है। आप इसको अपने जड़ों में लगा सकते हैं, आप इसको अपने बालों के शुरुआत से लेके अंत तक, मतलब आपको पूरे बालों में इसको अप्लाई करना है और एकदम सीधे इस तरह से लगाना है। मतलब आपको पेस्ट को लगाना है और फिर बालों को इस तरह से लंबा करते हुए आपको करना है ताकि आपके बाल स्ट्रेट हो जाएँ, ठीक है। और एक बात का आपको ध्यान देना है, जब आप अब इसको लगा के दो घंटे बाद आपने हेयर वॉश करना है। जब आप हेयर वॉश कर लेते हो, आपके बाल सूखते हैं, तो सबसे पहले तो आपको थोड़ा सा ड्राइनेस लगेगा, आपको लगेगा कि आपके बाल थोड़े ड्राई हो रहे हैं। तो अगर आपको ड्राइनेस फील होता है तो नेक्स्ट टाइम जब इसको आप अप्लाई करना तो एलोवेरा जेल मिक्स कर लेना, ठीक है, अगर आपको बहुत ज़्यादा ड्राइनेस फील होती है। और दूसरी चीज़ ये भी है कि आप जब हेयर वॉश करते हो ना तो पूरे बालों को आपने नहीं सुखाना है। जब आपके बाल एटी परसेंट सूख जाएँ, ट्वेंटी परसेंट गीले हों, तब आपको कोम्ब करना है, ठीक है, यानी कि कंघी से अपने बालों को सुलझाना है, उससे आपके बाल एकदम ही स्ट्रेट हो जाएंगे। और बस इस तरह से इस प्रोसेस को आपको कंप्लीट करना है। अभी आप देख रहे हो मैं कितने छोटे-छोटे सेक्शन लेके इस Hairmask को अप्लाई कर रही हूँ। ये Hairmask बहुत ही ज़्यादा ईजी है। अगर आप इसमें एग मिला दोगे ना तो आप, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आप एग भी इसमें मिक्स कर सकते हो, ठीक है। बस आपको इस तरह से इस Hairmask को अप्लाई करना है। और अगर आप लोग मेरे haircare के वीडियोस देखना चाहते हो तो मेरे प्लेलिस्ट का मैं लिंक देती हूँ, स्किन केयर, haircare का, बेबी केयर का, तो आप लिंक पे जा कर के देख लेना प्लेलिस्ट पे, ठीक है। व्लॉग्स मैं इस टाइम ज़्यादा शेयर कर रही हूँ क्योंकि आप लोगों को मेरे व्लॉग ज़्यादा पसंद आ रहे हैं, मेरे रेसिपीज़ भी बहुत पसंद आ रहे हैं, मुझे उसमें रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है, तो इसलिए मैं व्लॉग शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ में। तो अगर आपने मेरे व्लॉग नहीं देखे और आप पहली बार आए हो मेरे चैनल पर तो एक बार मेरे व्लॉग को ज़रूर चेकआउट करिएगा। और हम लोग काफ़ी मेहनत से व्लॉग बनाते हैं, काफ़ी मेहनत से वीडियो मैं बना रही हूँ, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए। और आप लोगों में से बहुत सारे नए लोग मेरे साथ जुड़े हैं तो आपका स्वागत है मेरे चैनल पे, ठीक है। बस अब आपने देखा मैंने कोई फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया है ताकि आपको ईजिली समझ में आए कि किस तरह से इस मास्क को अप्लाई करना है। और आप इसको अपने जड़ों पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वही बात मैं बार-बार रिपीट कर रही हूँ, आप देख लो इस Hairmask को आपको लगाना कैसे है, ठीक है।
दो घंटे इस Hairmask को रखने के बाद, हेयर वॉश करने के बाद आपके बाल कुछ इस तरह से हो जाएंगे। आप क्लियरली देख रहे हो मेरे बाल कितने ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं, एकदम ही स्ट्रेट हैं, ज़रा भी आपको फ्रिजीनेस नहीं लग रही। मतलब बाल ऐसे नहीं कि बहुत उलझे हैं या इधर उधर भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, उड़ रहे हैं। शाइन आप देख रहे हो गाइज। मैंने, जबकि मैं कभी भी कंडीशनर नहीं यूज़ करती हूँ, आपको ये बात पता है भाई, मैं कंडीशनर में पैसा वेस्ट नहीं करती। मैं घर की ही चीज़ों को यूज़ करके अगर अपने बालों में चमक ला सकती हूँ, अपने बालों की फ्रिजीनेस को दूर कर सकती हूँ, स्मूथ कर सकती हूँ, तो मैं क्यों कंडीशनर में पैसा वेस्ट करूँ, ठीक है। तो आप इस तरह से कर सकते हो। मेरे बालों की मैं अभी आपको लेंथ दिखा रही थी, मेरे बाल कितने लंबे हैं, ठीक है, और आप देख रहे हो कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। और बस मुझे तो अपने बाल बहुत पसंद है, टचवुड इनको नज़र ना लगे। और बस यहाँ पर ये वीडियो फिनिश होता है। I hope आपको ये आज का व्लॉग, सॉरी व्लॉग नहीं, <laughs> वीडियो पसंद आया होगा। ब्लॉग की आदत हो गई है। और ये रेमेडी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब मैं चलती हूँ और मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। So bye bye and take care also. Bye guys.